नमस्कार, जेके न्यूज़ पॉइंट लाइव में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ। इस वक्त की बड़ी अपडेट जम्मू डिवीजन के सांबा डिस्ट्रिक्ट से आ रही है, जहां पर जो है हाल ही में आर्म्स और एम्यूनिशन जो है एल ओ सी से रिकवर किया गया है। हालांकि सूत्रों की अगर बात करें तो पूरी तरह से वहां पर इन्वेस्टिगेशन जो है शुरू कर दी गई है। अब नई अपडेट्स जो है क्या कुछ इसमें निकल कर सामने आती है, लेकिन इस वक्त की जो बड़ी अपडेट सांबा के राजपुरा से सामने आ रही है, जहाँ पर पुलिस की अगर बात करें तो वहां से जो है आर्म्स और एम्यूनिशन रिकवर की गए हैं और इसी के साथ साथ कुछ और तरह का भी सामान जो है वहां से जो है एक तरह से रिकवर हुआ है, जहां पर रेडियो सेट्स, टॉर्च लाइट और इसी की तरह से और चीजें भी जो हैं यहां से एल ओ सी के पास से रिकवर की गई हैं। वहीं जहां पर जम्मू कश्मीर की बात करें तो लगातार इस तरह की गतिविधियां यहां पर देखने को मिल रही हैं, क्योंकि एक तरफ पंद्रह अगस्त जो है वो आ रहा है और उसके बाद पांच अगस्त की बात करें तो जिस तरह से पाँच अगस्त के मौके पर इस तरह की जो है आशंका जताई जा रही थी कि पाकिस्तान कुछ बड़े हमले जो है यहाँ पर कर सकता है और कुछ इस तरह का माहौल यहाँ पर बना सकता है कि पूरी तरह से यहाँ का माहौल जो है खराब किया जाए। और इस बीच जहाँ पर सांबा सेक्टर की हम लोग बात कर रहे हैं, जहाँ से एल ओ सी के करीब से आर्म्स और एम्यूनिशन रिकवर की गई है और उसके बाद पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन जो है इस मुद्दे पर चल रही है और वहीं पर अलर्ट भी जो है आसपास के एरिया में कर दिया गया है और जाँच पड़ताल पूरी तरह से की जा रही है कि आखिर कुछ संदिग्ध क्या यहाँ पर मौजूद हो सकते हैं। और वहीं आसपास के लोगों की बात करें तो उनसे भी एक तरह से पूछताछ करने की कोशिश की जा रही है कि क्या कुछ कोई संदिग्ध यहाँ पर जो है देखे गए थे, क्योंकि जहां पर जम्मू के और भी कई इलाकों की बात करें, कश्मीर में इस तरह की गतिविधियां देखने को मिलती थी, लेकिन वहीं जम्मू की अगर बात करें तो पिछले कई महीनों से लगातार इस तरह की गतिविधियां अब जम्मू संभाग में भी देखने को मिल रही हैं। जहां पर पिछले ही कुछ दिनों की बात की जाए, जहां पर रेलवे स्टेशन में दो संदिग्ध आर्मी यूनिफॉर्म में देखे गए। उसके बाद सांबा की भी अगर बात करें तो सांबा में भी एक बैग में इस तरह के आर्मी यूनिफॉर्म्स जो है पाई गई थी, जिसके बाद लगातार अगर पुलिस प्रशासन प्रशासन की बात करें या सुरक्षा कर्मियों की बात करें तो पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। वहीं पंद्रह अगस्त के मौके पर जगह जगह नाके भी अब पुलिस की तरफ से लगाए गए हैं और एक तरह से सतर्कता के साथ काम लेने की कोशिश की जा रही है ताकि किसी भी तरह के नापाक मंसूबों को यहाँ पर ना जो है नाकामयाब किया जाए और किसी भी तरह का दहशत का माहौल जो है यहाँ पर ना बने। और इस बीच जहाँ पर सांबा में आर्म्स और एम्यूनिशन जो है अब पुलिस की तरफ से रिकवर की गई है। हालांकि सूत्रों की अगर बात करें तो अभी क्या कुछ नई अपडेट सामने आती है उस पर जो है किस तरह का कोई अभी बात क्लैरिफाई नहीं की गई है, लेकिन इस वक्त की जो बड़ी खबर सामने आई है जहां पर यह बताया जा रहा है कि आर्म्स और एम्यूनिशन के साथ साथ ही रेडियो सेट्स और टॉर्च लाइट भी जो है वहां से मौजूद हुई है और इसी के साथ इसी तरह का और भी सामान जो है वहां से मौजूद हुआ है। और इसी के साथ अगर बात करें इस तरह की सस्पिशियस एक्टिविटीज़ की तो लगातार इस तरह के की बातें सामने आ रही हैं, जहां पर हम ड्रोन्स के जरिए हमलों की बात करते हैं तो ड्रोन की गतिविधियां भी लगातार बढ़ रही हैं और इस बीच लगातार प्रशासन भी अब फैसले ले रहा है इस तरह की चीज़ों को रोकने के लिए। वहीं अगर कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में भी अब प्रशासन ने एक तरह से काफ़ी सारी ऐसे कड़े कदम उठाए हैं जिससे जो है आतंकवाद जैसी जो चीज़ें हैं यहाँ से मुक्त हो सकें। और वहीं इस तरह की गतिविधियाँ लगातार उसके बाद भी पाकिस्तान करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके बाद सुरक्षा कर्मियों और पुलिस कर्मियों की अगर बात करें तो पूरी तरह से अलर्ट हैं और कार्रवाई करने की भी एक तरह से कोशिश की जा रही है। और उसके बाद जिस तरह से जगह जगह पर नाके लगाए गए हैं, चेकिंग जो है हर एक आने वाली गाड़ी की की जा रही है और उसके बाद ताकि पंद्रह अगस्त के मौके पर जो है किसी भी तरह का कोई माहौल जो है ख़राब ना हो, इसके भी पूरे इंतज़ाम कर दिए गए हैं। और इस बीच इस तरह की बातें निकल कर सामने आना लोगों में भी एक तरह से दहशत का माहौल बन जाता है और एक तरह से डर बना रहता है। लेकिन उस बीच सुरक्षा कर्मियों की अगर बात करें तो पूरे तरह से जो है इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और अब क्या कुछ नई बातें इसमें निकल कर सामने आती हैं वो भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। इस मुद्दे से जुड़ी हुई या इस अपडेट से जुड़ी हुई कोई भी और बातें निकल कर सामने आएंगी वो आपको जो है अपडेट ज़रूर करेंगे। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।